मित्व नमस्काप मैं सती शक्रवार मैं गवर्प रुपस्ति में आपसे बातचीत के लिए हम अपनी स्वास्त विशेग धारोईक हेर्थ यानि वेर्थ इसमें वर्तमान में जाए करोना महामारी और लॉग्डाउन के विशेगों का मत लेते हैं आज हम इस काई प्रम की 37-37 अम्रावती शहर के युवा अप्थन वाज डॉक्टर मंजी तोटे से मारदशन हसे करें सर्ट श्ट्डिमा का हार्डिक सौर्वत है अपसे प्रशन है कि इस समय में जब लोगों के पास में काफी समय है तो आपना बहुत समय वे स्क्रीन के सामने बिताते हैं चाहे हो इस विशे में आपका मत क्या रहे है नमस्कार मैं डॉक्टर मनीश तोटे हम रौते में आप्थाल्मालोजिस्ट यानि के आई स्पेशिलिस्ट के तौर पर काम करता हूँ जैसे हम सब जानते हैं आज कल हम सब अपने अपने घरों में कायद है और आपको तथा देश को और समाज को सुरक्षित रखना चाहिए लेकिन क्या करें जान तो बचानी है लेकिन जान भी तो है ना हम मेंसे बहुत सारे ऐसे लोग है जिने अपने घर से भी काम करना पड़ता है और वो काम किस सुरुक से डिजिटल एक्विप्मेंट याने कंप्यूटर इंटरनेट मोबाईल इनका उपयो करते हैं अब ये का आखो में कुछ-कुछ समझते हैं निश्चित तोर पर उत्बन्न होने वाली है और जिसे हम ब्रॉडली डिजिटल आयस ट्रेंड इस काटेगरी में सम्मेलित करते हैं अब इसमें क्या होता है आखो में जलन होने लगती है आखो में लाली आती है और इरिटेशन यहने खु सबसे पाइला जो मोस्त कौमन हमारे पेशेंट्स को बताते है वह है वह है अब यह 20-20-20 क्या है तो इसमें से 1st 20 हमें जब हम किसी कंप्यूटर पे मोबाइल पे या लैप्टॉप पे काम कर रहे है तो हर 20 मिनिट बाद एक ब्रेक लेना चाहिए यह हुए हमारा 1st 20 अब द 20 second का ब्रेक होना चाहिए और यह 30 20 क्या है तो उस दिरेक के दर्मियान क्या करना है तो अब तक हम क्या कर रहे हैं हम नजदीक पे फोकस करके आखों को कम्प्यूटर पे गढ़ाये रख रहे तो यह न करते वे 20 मीटर या उससे दूर कही हम को आखों को फोकस करना है अगर चोटी है 20 मीटर का अंतर नहीं है खिड़की नहीं है तो क्या करें अपने आखें 20 सेकंद के लिए बंद कर दीजे तिया हो गया 20-20-20 रोल इससे आपके आखों को कंटीनिवस एक्स्पोजर नहीं होते वे बीज बीज में अगर रेस्क बिलते रहेगी तो काफी हद तक हमा लुब्रिकेशन डॉप्स के अलावा दूसरी चीज जो हमको बचा सकती है वह इन्हें हमारे आखों में जो हम चश्मा यूज करते हैं उस पर एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग और सी कोटेड के ग्लासिस हम यूज कर सकते हैं इसके साथ साथ हमारे जो एक्विप्मेंट है जैसा मोबाइल का स्क्रीन है लैपटॉप का स्क्रीन है उस पर भी हम एंटी रेडियेशन गार्ड जिसको स्क्रीन गार्ड कहते हैं वह भी लगाये जा सकते हैं यह एक एफेक्टिव तरीका है यह डिजिटल स्ट्रेंज से निजात पाने का अब सवाल हमको अपने पर दोशी नहीं मानता, क्योंकि हम घुद ही बच्चों को इस मोबाइल और डिटेल एक्विय्कमेंट के अर्णै aboneh के रोते हैं डॉक्टर के पास कि डॉक्टर साहब इसको समझाओ तो इसके लिए मैं आपको वही ज़ला दूंगा कि बच्चों को सही समाइब दीजे बच्चों को बाकी चीजों में बिजी रखे ताकि यह डिजिटल एक्वेपमेंट की जरूती ना पड़े और बच्चा तो खुद ओके मोबैल तो जाके खरीद के ला नहीं रहा उसको दे रापन हमी न तो यह चीजी थोड़ा सा हमको भी ध्यान देना चाहिए तो आखरे में समप करते हैं यह बुलूंगा कि डिजीटल एक्वेपमेंट जरूरी है उससे भागा नहीं जा सकता लेकिन उसका जूड आज हमने अम्रोंतिक शहर के युव अप्थरों लॉजिस्ट डॉक्र मनिशी तोटेस से बातचीत की यह बातचीत आपको कैसे लगी इस यूशे में अपना मत और उप्तियों को सुझाओ स्क्रिम्पर दिखाएगा नंबर पर हमें प्रेशित करें आपसे विदा का समय हो जब झाले एसे नमस्का जाएगिंजयों को जाएगिंट